दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे इंडिया के दो बड़े bank, State Bank of India और पंजाब नेशनल बैंक की। तो दोस्तों, इस कंपैरिजन में हम बात करेंगे कि अगर आप home loan लेने की सोच रहे हो और अगर आप 25 lakh का home loan 15 साल के लिए लेते हैं तो दोनों ही बैंक के केस में यानी कि SBI और PNB में कौन सा आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो दोस्तों, इसी के साथ साथ हम ये देखेंगे तो कि आपका ईएमआई कितनी आएगी और दोनों ही बैंक के केस में आपको टोटल अमाउंट कितना देना पड़ सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे हम आ गए हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के rate of interest on home loan पे, यानी कि State of Bank of India home loan पे कितना इंटरेस्ट चार्ज करता है। Recently State Bank of India ने अपना इंटरेस्ट रेट चेंज कर दिया है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टीन अप्रैल को। तो दोस्तों, इसके ऊपर हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। दोस्तों, तो अगर आपका सिबिल स्कोर 800 या फिर 800 से ऊपर है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको home loan 9.15 effective rate of interest से आपको देता है। जैसे ही आपका सिबिल स्कोर नीचे गिरेगा, यानी कि जैसे ही आपका सिबिल स्कोर कम होता होता जाता है, आपका इंटरेस्ट रेट उतना बढ़ता बढ़ता जाता है। अब आते हैं दोस्तों, हम ये देखते हैं कि पंजाब नेशनल बैंक आपको किस रेट से home loan प्रोवाइड करता है। दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं हम आ गए हैं पंजाब नेशनल बैंक के ऑफिशियल साइट पे। जैसे इसको हम थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं, देखिए अगर आपका सिबिल स्कोर 800 या फिर 800 से ज़्यादा है तो पंजाब नेशनल बैंक का जो home loan है वो 8.75% से स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। तो SBI के केस में ये 9.15 था और PNB के केस में 8.75% है। दोस्तों, इससे पहले कि हम आइए कैलकुलेशन शुरू करें, हम आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहेंगे कि अगर आप बड़ा अमाउंट का लोन लेना चाहते हैं, यानी कि लंबे टर्म के लिए लोन लेना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपका क्रेडिट स्कोर को सुधारिए। अगर ये 800 से या फिर 800 से ऊपर है तभी आप लोन के लिए लीजिए। इसके चलते आप बहुत सारा पैसा सेव करेंगे और बेनिफिट में रहेंगे। दोस्तों, ये दिखने में एक डेढ़ परसेंट कम लगता है, पर यही एक परसेंट या फिर पॉइंट फाइव परसेंट आगे चल के आप उसको 15 साल, 20 साल, 30 साल के लोन में 15-20 lakh रुपए तक का सेव कर सकता है। इसके ऊपर भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे पॉइंट फाइव या फिर वन परसेंट के डिफरेंस में आपका home loan में 10-12 lakh रुपए तक का डिफरेंस आता है। अब देखिए दोस्तों, हम चलते हैं कि SBI और PNB के कंपैरिजन के ऊपर। तो दोस्तों, इसके लिए हम आते हैं home loan कैलकुलेटर के ऊपर। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने कैलकुलेटर चूज कर लिया है। तो दोस्तों, जैसे कि हम यहाँ आज यहाँ पे देख रहे हैं 25 lakh का home loan, तो हमने यहाँ पे 25 lakh चूज कर लिया है। और टेन्योर होगा हमारा दोस्तों 15 साल, तो हमने 15 साल चूज कर लिया है। आपने 25 lakh का home loan लिया है, 15 साल के लिए। और दोस्तों यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा, जैसे कि हमने SBI का बात किया था, यह 9.15 से शुरू होता है, तो हम 9.15 डाल देते हैं। इसको थोड़ा सा दोस्तों जूम आउट कर देते हैं ताकि आपको सुविधा हो देखने में। हाँ, अब ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने 25 लाख का home loan चूज किया है और टाइम यानी कि टेन्योर है 15 साल और रेट ऑफ इंटरेस्ट है 9.15 जो कि SBI से का शुरू होता है। तो यहाँ पे आपकी emi आएगी twenty five thousand five hundred eighty rupees और आप जो 15 साल में बैंक को टोटल इंटरेस्ट देंगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं वो twenty one lakh four thousand forty one rupees आप इंटरेस्ट देंगे, यानी कि 25 लाख के लोन पे ऊपर 21 लाख का इंटरेस्ट। तो टोटल आपका आ जाएगा दोस्तों forty six lakh four thousand four hundred forty one rupees. अब आते हैं दोस्तों, हमने PNB का देखा था कि PNB का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पे मैं फिर से दिखा देता हूँ, वो 8.75 से शुरू होता है दोस्तों। तो इसी वैल्यू का हम वहाँ पे मान कर देखते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे कितना डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों 46 लाख के आसपास आपका टोटल पेमेंट आ रहा है और इसी को जैसे ही मैं 8.75 करता हूँ, देखिए दोस्तों 8.75 में जैसे ही इसको चूज करता हूँ तो यहाँ पे देखिए दोस्तों forty four lakh ninety seven thousand के आसपास आ रहा है। तो ये लगभग 45 लाख है और पिछले में कितने था, था दोस्तों, मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये 46 लाख, यानी कि लगभग एक लाख रुपए का डिफरेंस आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे ही मैं इस टेन्योर को बढ़ाऊंगा, मान लीजिए आप 15 साल के जगह पे आप यही लोन 30 साल के लिए लेना चाहते हैं या फिर 25 साल के लिए लेना चाहते हैं, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर 30 साल 25 लाख का home loan अगर आप SBI से लेंगे तो आपका जो रिटर्न होगा वो लगभग 3 गुना यानी 73 लाख हो जाएगा। और इसी लोन को अगर आप PNB से लेंगे, पंजाब नेशनल बैंक से, तो इसका अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट डालेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए 70 लाख के आसपास आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है, 7-8 लाख का डिफरेंस आ रहा है दोस्तों। तो इसी के ऊपर हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जिसका बारे में मैं बात कर रहा था, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कीजिए, उसको देखिए। आशा करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।